हेलो विद्यार्थियों, टारगेट विद लक्ष्य के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो Solid State के इस लेक्चर में अब आप लोग पढ़ेंगे यहाँ पर क्रिस्टल दोष के बारे में, यानी कि क्रिस्टल दोष क्या होता है, या फिर इससे आप बोल सकते हैं क्रिस्टलों में अपूर्णताएं। याद रखिएगा, इससे आप बोल सकते हैं क्रिस्टलों में, क्रिस्टलों में अपूर्णताएं, अपूर्णताएं। तो यहाँ पर इस अपूर्णताएं का मतलब दोष से है, यानी कि क्रिस्टलों में जो अपूर्णताएं होती हैं उसे हम लोग बोलते हैं क्रिस्टल दोष। इसके लिए आप ध्यान दीजिए, मान लीजिए आपके पास कोई क्रिस्टल है, इस प्रकार से ध्यान दीजिए, ये यहाँ पर जो क्रिस्टल लिया गया है ये एक आदर्श क्रिस्टल है। यहाँ पर ये जो क्रिस्टल लिया गया है ये एक आदर्श क्रिस्टल है और इसमें जो ये कण दिखाई दे रहे हैं इन्हें हम लोग बोलते हैं अवयवी कण। तो आदर्श क्रिस्टल में जो अवयवी कण होते हैं उनकी एक नियमित व्यवस्था होती है। ये आपको पता होना चाहिए कि जो आदर्श क्रिस्टल होता है और उसमें जो अवयवी कण होते हैं उनकी एक नियमित व्यवस्था होती है। तो जब इन अवयवी कणों की व्यवस्था में किसी प्रकार का कोई विचलन आ जाता है या फिर इसमें किसी प्रकार की कोई अनियमितता आ जाती है तो इसे हम लोग बोलते हैं क्रिस्टल दोष। याद रखिएगा, यहाँ पर क्रिस्टल में जो अवयवी कण होते हैं जब इनकी व्यवस्था में किसी प्रकार का कोई विचलन आता है या फिर कोई अनियमितता आ जाती है या फिर किसी प्रकार की अशुद्धि उपस्थित हो जाती है तो इसे हम लोग बोलते हैं क्रिस्टल दोष। यानी कि अगर आप बताना चाहें तो आप बता सकते हैं कि क्रिस्टल की पूर्ण क्रमिक व्यवस्था में कोई भी अनियमितता या फिर विचलन जो है वो क्रिस्टल दोष कहलाता है। ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। तो अगर आप यहाँ पर इसे परिभाषित करना चाहें तो आप ध्यान दीजिए, आप बता सकते हैं इसमें क्रिस्टल की, क्रिस्टल की पूर्ण क्रमिक व्यवस्था, पूर्ण क्रमिक व्यवस्था में कोई भी, में कोई भी अनियमितता, कोई भी अनियमितता या फिर आप बोल सकते हैं विचलन, अनियमितता या विचलन जो है क्रिस्टल दोष कहलाता है। विचलन क्रिस्टल दोष कहलाता है, क्रिस्टल दोष कहलाता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर कि क्रिस्टलों में जो अवयवी कण होते हैं उनकी अव्यवस्था, इसके अलावा जो है विचलन के कारण जो यहाँ पर दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं क्रिस्टल दोष। और इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा कि जो क्रिस्टल दोष होता है ये दो प्रकार का होता है। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर क्रिस्टल दोष। अब इसके लिए आप ध्यान दीजिए यहाँ पर चार्ट, इस प्रकार से ये चार्ट प्रदर्शित कर सकते हैं। तो क्रिस्टल दोष जो होता है ये दो प्रकार का होता है। एक तो होता है आपका बिंदु दोष, जिसे हम लोग बोलते हैं पॉइंट डिफेक्ट, बिंदु दोष। और इसके अलावा दूसरा होता है आपका रेखीय दोष, जिसे हम लोग बोलते हैं लाइन डिफेक्ट, रेखीय दोष। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि क्रिस्टल दोष जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है बिंदु दोष और दूसरा होता है रेखीय दोष। बिंदु दोष जिसे हम लोग बोलते हैं पॉइंट डिफेक्ट, याद रखिएगा इसे बोला जाता है पॉइंट डिफेक्ट। और इसके अलावा दूसरा होता है रेखीय दोष, जिसे हम लोग बोलते हैं लाइन डिफेक्ट। तो एक होता है आपका बिंदु दोष यानी कि पॉइंट डिफेक्ट और दूसरा होता है रेखीय दोष यानी कि लाइन डिफेक्ट। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा कि जो बिंदु दोष होते हैं ये भी आपके दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है आपका रससमीकरणमितीय दोष, याद रखिएगा, एक होता है रस समीकरण, रससमीकरणमितीय दोष, रससमीकरणमितीय दोष। और इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा कि दूसरा होता है अरससमीकरणमितीय दोष। एक होता है रससमीकरणमिति और दूसरा होता है अरससमीकरणमितीय दोष। आ रससमीकरणमितीय, रससमीकरणमितीय दोष। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि बिंदु दोष जो होता है ये दो प्रकार का होता है, एक होता है रससमीकरणमितीय दोष और इसके अलावा दूसरा होता है अरससमीकरणमितीय दोष। और इसके अलावा याद रखिएगा कि जो रससमीकरणमितीय दोष होता है इसे हम लोग बोलते हैं स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट, और जो ये होता है आपका अरससमीकरणमितीय दोष इसे बोला जाता है नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट। यानी कि अगर आप लिखना चाहें तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं S T O I C H I O M E T R I C, यानी कि स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट। एक तो ये होता है और दूसरा होता है नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट। इस प्रकार से आप यहाँ पर लिख सकते हैं S T O I C H I O M E T R I C, यानी कि नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट, जिसे हम लोग बोलते हैं अरससमीकरणमितीय दोष। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखेंगे। और इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर कि जो रससमीकरणमितीय दोष होते हैं ये चार प्रकार के होते हैं। ये दोष जो है आपके चार प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका शॉटकी दोष, याद रखेंगे शॉटकी दोष। इसके अलावा एक होता है फ्रैंकल दोष, फ्रैंकल दोष। और इसके अलावा एक होता है रिक्तिका दोष, रिक्तिका दोष और इसके अलावा एक होता है अंतराकाशी दोष, अंतराकाशी दोष। तो याद रखिएगा कि जो रससमीकरणमितीय दोष होते हैं चार प्रकार के होते हैं, यानी कि शॉटकी दोष, फ्रैंकल दोष, रिक्तिका दोष और इसके अलावा एक होता है अंतराकाशी दोष। और इसके अलावा जो अरसमीकरणमितीय दोष होते हैं ये आपके दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका धातु आधिक्य दोष, धातु आधिक्य दोष, आधिक्य दोष। इसके अलावा एक होता है धातु न्यूनता दोष, धातु न्यूनता दोष, न्यूनता दोष। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा एक दोष और भी होता है जिसे हम लोग बोलते हैं अशुद्धि दोष, अशुद्धि दोष। तो आपको इन सभी के बारे में अब यहाँ पर जो है पढ़ना है। आपको बताया गया कि क्रिस्टल दोष जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका बिंदु दोष और दूसरा होता है रेखीय दोष। इसके अलावा जो बिंदु दोष होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका रससमीकरणमितीय दोष यानी कि स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट और दूसरा होता है अरसमीकरणमितीय दोष जिसे हम लोग बोलते हैं नॉन स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट। इसके अलावा जो रससमीकरणमितीय दोष होते हैं चार प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका शॉटकी दोष, दूसरा होता है फ्रैंकल दोष, इसके अलावा रिक्तिका दोष और चौथा होता है अंतराकाशी दोष। इसके अलावा आर समीकरणमितीय दोष में आपको बताया गया एक होता है धातु आधिक्य दोष, इसके अलावा होता है धातु न्यूनता दोष, इसके अलावा एक और भी होता है जिसे हम लोग बोलते हैं अशुद्धि दोष। तो अब सभी के बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बिंदु दोष यानी कि पॉइंट डिफेक्ट, इसके लिए आप लोग ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लिख सकते हैं बिंदु दोष, बिंदु दोष जिसे हम लोग बोलते हैं पॉइंट डिफेक्ट, पॉइंट डिफेक्ट। तो इसके लिए आप लोग याद रखिएगा जो भी क्रिस्टल जालक होता है, जैसे कि मान लीजिए आपको यहाँ पर कोई इस प्रकार से क्रिस्टल जालक दिया गया है और इस क्रिस्टल जालक में ध्यान दीजिए ये जो होता है इसे हम लोग बोलते हैं अवयवी कण। तो जब किसी एक अवयवी कण, याद रखिएगा जब किसी अवयवी कण की व्यवस्था में अनियमितता होती है या फिर उसमें विचलन होता है तो उसे हम लोग बोलते हैं बिंदु दोष। याद रखिएगा यहाँ पर जब अवयवी कण की जो सामान्य आवर्ती व्यवस्था है जब इसमें किसी प्रकार का विचलन होता है या फिर इसमें अनियमितता होती है तो इसे हम लोग बोलते हैं बिंदु दोष। ये आप लोग याद रखिएगा। यानी कि अगर आप लिखना चाहें तो आप बता सकते हैं अवयवी कणों की, अवयवी कणों की सामान्य आवर्ती व्यवस्था, अवयवी कणों की सामान्य आवर्ती व्यवस्था सामान्य आवर्ती व्यवस्था में विचलन से में विचलन से उत्पन्न दोष, विचलन से उत्पन्न दोष बिंदु दोष कहलाता है, बिंदु दोष कहलाता है, कहलाता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि क्रिस्टल जालक में जो अवयवी कण है, जब इसकी व्यवस्था में किसी प्रकार का विचलन होता है तो इसे हम लोग बोलते हैं बिंदु दोष, यानी कि पॉइंट डिफेक्ट। तो वही यहाँ पर बताया गया कि अवयवी कणों की सामान्य आवर्ती व्यवस्था में विचलन से उत्पन्न दोष जो है ये बिंदु दोष कहलाते हैं। ये आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला, यानी कि रेखीय दोष। रेखीय दोष जिसे हम लोग बोलते हैं लाइन डिफेक्ट, लाइन डिफेक्ट। तो जैसा कि अभी रंजिश में बताया गया था, जब अवयवी कण की व्यवस्था में विचलन होता है तो इसे हम लोग बोलते हैं बिंदु दोष। और जब इस क्रिस्टल जालक की पूरी की पूरी पंक्ति में विचलन हो जाता है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब पूरी की पूरी पंक्ति में विचलन होता है तो इसे हम लोग बोलते हैं रेखीय दोष। ये आप लोग याद रखिएगा कि जालक बिंदुओं की पूर्ण पंक्तियों में जब दोष उत्पन्न होता है तो इसे हम लोग बोलते हैं रेखीय दोष। यानी कि आप बता सकते हैं इसमें कि जालक बिंदुओं की, जालक बिंदुओं की पूर्ण पंक्तियों, पूर्ण पंक्तियों में दोष हो, पूर्ण पंक्तियों में दोष हो तो उसे रेखीय दोष कहते हैं, रेखीय दोष कहते हैं। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, जब किसी एक बिंदु की व्यवस्था में विचलन होता है तो इसे हम लोग बोलते हैं बिंदु दोष, और जब यहाँ पर पूरी की पूरी पंक्ति में विचलन हो जाता है तो इसे हम लोग बोलते हैं रेखीय दोष। इसीलिए बताया गया कि जालक बिंदुओं की पूर्ण पंक्तियों में दोष हो तो इसे हम लोग बोलते हैं रेखीय दोष। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। तो अब यहाँ पर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे बिंदु दोष के बारे में, जिसमें आपको बताया गया कि बिंदु दोष जो होते हैं वो दो प्रकार के एक होते हैं। एक होता है आपका रससमीकरणमितीय और दूसरा होता है आरससमीकरणमितीय। तो आप लोग याद रखिएगा कि जो रससमीकरणमितीय है इसके लिए आप लोग याद रखिएगा, जैसे कि मान लीजिए किसी क्रिस्टल में जो आयन होते हैं, किसी क्रिस्टल में जो आयन होते हैं, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर दस जो है वो धनायन है और इसके अलावा दस जो है वो ऋणायन है। तो अगर इनका हम लोग अनुपात ज्ञात करें तो दस अनुपात दस ये कैंसिल होगा तो कितना आएगा यहाँ पर एक अनुपात एक। मान लीजिए किसी क्रिस्टल में पहले जो है दस धनायन थे और दस ऋणायन थे, तो उनका अनुपात कितना आया, एक अनुपात एक। और जब उसमें दोष आ गया, यानी कि जब उसमें किसी प्रकार का डिफेक्ट हो गया, तो हम लोग मान लेते हैं कि उसमें धनायन कितने हो गए, नौ, और इसके अलावा ऋणायन कितने हो गए यहाँ पर, नौ। ध्यान दीजिए जब उसमें डिफेक्ट आ गया तो यहाँ पर धनायन और ऋणायन जो है कम हो गए। तो अब ध्यान दीजिए, अब अगर इनका हम लोग अनुपात ज्ञात करेंगे तो नौ अनुपात नौ, यानी कि जब ये कैंसिल होगा तो कितना आएगा, एक अनुपात एक। तो ध्यान दीजिए डिफेक्ट के पहले और डिफेक्ट के बाद दोनों में अनुपात सेम है, तो अगर अनुपात सेम होगा तो इसे हम लोग बोलते हैं रससमीकरणमितीय दोष। ये आप लोग याद रखिएगा कि क्रिस्टल में धनायन और ऋणायन में जो अनुपात है वो डिफेक्ट के पहले यानी कि दोष के पहले और इसके बाद दोष के बाद जब दोनों में अनुपात सेम होता है तो इसे हम लोग कहते हैं रससमीकरणमितीय दोष। ये आप लोग याद रखिएगा कि डिफेक्ट के पहले और डिफेक्ट के बाद जब यहाँ पर अनुपात सेम होता है धनायन और ऋणायन का, तो इसे हम लोग बोलते हैं कि यहाँ पर जो क्रिस्टल है उसकी रससमीकरणमिति जो है वो बनी है, यानी कि उसमें रससमीकरणमितीय दोष जो है वो उत्पन्न है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, यानी कि डिफेक्ट के पहले और डिफेक्ट के बाद धनायन और ऋणायन का अनुपात जो होता है ये बदलता नहीं है, यानी कि ये स्थिर रहता है। तो जब धनायन और ऋणायन का अनुपात जो है स्थिर रहेगा तो इसे हम लोग बोलेंगे रससमीकरणमितीय दोष। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। इसके अलावा आप लोग कुछ मुख्य पॉइंट भी इसमें याद रखेंगे, जैसे कि अभी आपको बताया गया है यहाँ पर कि जो रससमीकरणमितीय दोष होते हैं ये चार प्रकार के होते हैं। दो तो इसमें आपको बताया गया, एक शाटकी दोष, फ्रैंकल दोष, इसके अलावा दो इसमें कौन से बताए गए, रिक्तिका दोष, अंतराकाशी दोष, यानी कि चार प्रकार के दोष बताए गए। तो इसमें जो दो दोष आपको पहले बताए गए, एक शाटकी दोष और फ्रैंकल दोष, ये आप लोग याद रखिएगा कि ये जो है आयनिक ठोसों में होते हैं। ये दोष जो है ये आयनिक ठोसों में उत्पन्न होते हैं। ये आप लोग याद रखिएगा कि ये दोष जो है आयनिक ठोस में, और इसके अलावा रिक्तिका दोष और अंतराकाशी दोष, ये दोनों दोष जो है वो अन्य आयनिक ठोस में होते हैं। ये आप लोग याद रखिएगा कि ये जो है अनआयनिक, अनआयनिक ठोस द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे कि शाटकी दोष और फ्रैंकल दोष ये आयनिक ठोस द्वारा उत्पन्न होते हैं और रिक्तिका दोष और अंतराकाशी दोष जो है ये अन्य आयनिक ठोस द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो ये आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे। तो अब ध्यान दीजिए, अब आप सबसे पहले इसमें पढ़ेंगे रससमीकरणमितीय दोष यानी कि स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट। इसके बारे में भी आपको बताया गया है कि इसमें जो है धनायन और इसके अलावा ऋणायन इनका जो अनुपात होता है वो हमेशा क्या रहता है, स्थिर रहता है। ये आप लोग याद रखेंगे यहाँ पर कि धनायन और ऋणायन का अनुपात जो होता है वो स्थिर रहता है रससमीकरणमितीय दोष में। ये कितने प्रकार के होते हैं, ये चार प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर शाटकी दोष। इसके लिए ध्यान दीजिए, मान लीजिए आपको यहाँ पर कोई एक क्रिस्टल दिया गया है, इस प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए ये कोई एक क्रिस्टल दिया गया है और इस क्रिस्टल में ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको जो है धनायन, इस प्रकार से इसमें धनायन दिए गए हैं, ये हो गया धनायन, इसके बाद है ऋणायन, फिर यहाँ पर धनायन और फिर यहाँ पर हो जाएगा ऋणायन। इसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा ऋणायन, इसके बाद फिर धनायन, यहाँ पर होगा ऋणायन और इसके बाद धनायन, फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए इस प्रकार से धनायन, यहाँ पर होगा ऋणायन, फिर यहाँ पर हो जाएगा धनायन और यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं ये ऋणायन हो गया। इसी प्रकार यहाँ पर हो जाएगा ऋणायन, धनायन, फिर यहाँ पर होगा ऋणायन और फिर इसके बाद यहाँ पर ये होगा एक धनायन। तो ये क्रिस्टल दिया गया है, इस क्रिस्टल में ये धनायन और ऋणायन जो है समान मात्रा में उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें जो ये धनायन और ऋणायन उपस्थित हैं, अब इन्हीं के आधार पर जो है आपको इसे समझना है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर ये ध्यान दीजिए आपको एक धनायन दिया गया है, मान लीजिए यहाँ से ये धनायन जो है लुप्त हो जाए और इसके अलावा इसमें जो है यहाँ पर कोई एक ऋणायन लुप्त हो जाए, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए यहाँ से जो है एक धनायन निकल गया है और यहाँ से एक ऋणायन निकल गया है, तो इसमें एक धनायन निकला है और इसके अलावा एक ही जो है ऋणायन निकला है, यानी कि धनायन और ऋणायन दोनों जो है वो समान संख्या में यहाँ से लुप्त हो गए हैं। तो जब किसी क्रिस्टल से धनायन और ऋणायन जो है वो समान संख्या में अपने स्थान से लुप्त हो जाते हैं तो यहाँ पर ये जो रिक्त स्थान बनता है, यानी कि जो यहाँ पर ये रिक्त स्थान बचता है, इससे हम लोग बोलते हैं शाटकी दोष। ये आप लोग याद रखिएगा कि जब किसी क्रिस्टल में धनायन और ऋणायन जो है वो समान संख्या में अपने स्थान से लुप्त हो जाते हैं तो यहाँ पर जो रिक्त स्थान होता है इसके कारण जो दोष उत्पन्न होता है उससे ही हम लोग बोलते हैं शाटकी दोष। तो वही यहाँ पर लिखा गया है कि वह दोष जो क्रिस्टल में धनायन तथा ऋणायन के समान संख्या में अपने स्थानों से लुप्त होने के कारण निर्मित रिक्त स्थानों के कारण होता है, उससे हम लोग क्या बोलते हैं, शाटकी दोष बोलते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा, इसमें जो है समान संख्या में धनायन और ऋणायन लुप्त होते हैं अपने स्थान से, इसके कारण जो रिक्त स्थान निर्मित होता है, इससे जो दोष उत्पन्न होता है उसे ही हम लोग बोलते हैं शाटकी दोष। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखेंगे। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला, तो अगला यहाँ पर है इसमें फ्रैंकल दोष। इसके लिए आप ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपको यहाँ पर ये कोई एक क्रिस्टल दिया गया है, इस प्रकार से ये क्रिस्टल है, इसमें धनायन और ऋणायन है। ध्यान दीजिए इस प्रकार से मान लीजिए यहाँ पर ये धनायन है, ऋणायन, धनायन और फिर यहाँ पर होगा ऋणायन। इस प्रकार से यहाँ पर मान लेते हैं ऋणायन है, फिर यहाँ पर धनायन हो जाएगा, इसके बाद ऋणायन और यहाँ पर धनायन। इसी प्रकार से यहाँ पर धनायन, ऋणायन, धनायन और फिर यहाँ पर है ऋणायन। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर मान लीजिए है ऋणायन, इसके बाद धनायन, फिर यहाँ पर ऋणायन और फिर इसके बाद धनायन। इस प्रकार से इस क्रिस्टल में ध्यान दीजिए यहाँ पर धनायन और ऋणायन जो है उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जो बीच वाला स्थान आपको दिख रहा है, जैसे कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आपको खाली स्थान दिख रहे हैं, इन्हें हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी स्थान। याद रखिएगा इसे बोला जाता है अंतराकाशी स्थान। जो यहाँ पर ये बीच में रिक्त स्थान दिख रहा है इससे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी स्थान, अंतराकाशी स्थान। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। तो मान लीजिए इसमें कोई आयन धनायन भी हो सकता है और ऋणायन भी हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए ये आयन जो है अपने स्थान से लुप्त हो जाए और अपने स्थान से जो है लुप्त होकर इस अंतराकाश में आ जाए। यहाँ पर ध्यान दीजिए जो ये अंतराकाशी स्थान था इस स्थान पर आ गया, यहाँ से ये लुप्त होकर इस अंतराकाशी स्थान में आ गया। तो इस प्रकार के दोष को हम लोग बोलते हैं फ्रैंकल दोष। याद रखिएगा अभी आपको बताया गया था कि फ्रैंकल दोष जो है आयनिक ठोसों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। तो इसमें यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें आयन जो था ये अपने स्थान से लुप्त होकर अंतराकाशी स्थान में आ गया। तो यहाँ पर जो है ये स्थान खाली हो गया यानी कि रिक्त हो गया। तो यहाँ पर यानी कि इस स्थान पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष। और यहाँ से आयन लुप्त होकर इस अंतराकाशी स्थान पर आ गया है। तो यहाँ पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष, यानी कि इसमें दो प्रकार के दोष उत्पन्न होंगे, एक रिक्तिका और इसके अलावा दूसरा अंतराकाशी। तो यहाँ पर दो प्रकार के दोष उत्पन्न होंगे। इसके अलावा इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर आयन लुप्त होकर इस स्थान पर आ गया है तो इसे हम लोग विस्थापन दोष भी बोलते हैं। याद रखिएगा इसे जो है विस्थापन दोष भी बोला जाता है। तो वही यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें बताया गया कि यह दोष जो है साधारणतया आयनिक ठोसों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इसमें लघुत्तर आयन जो है अपने वास्तविक स्थान से लुप्त होकर, ध्यान दीजिए यहाँ से आयन जो है लुप्त हो गया था, तो वही यहाँ पर बताया गया कि वास्तविक स्थान से लुप्त होकर अंतरा आकाश में चला जाता है, जैसा कि ध्यान दीजिए यहाँ पर आ गया है, जिससे वास्तविक स्थान पर यानी कि इस स्थान पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष। और नए स्थान पर यानी कि जहां पर ये आयन आ गया है उस नए स्थान पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष। तो ये दोष उत्पन्न हो जाते हैं और इससे हम लोग विस्थापन दोष भी बोलते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि इसमें जो आयन होता है वो एक स्थान से लुप्त होकर अंतराकाशी स्थान में चला जाता है। तो जिस स्थान से लुप्त होता है वहां पर उत्पन्न होता है रिक्तिका दोष, और जहां पर जाता है उस नए स्थान पर उत्पन्न होता है अंतराकाशी दोष, और इसे हम लोग विस्थापन दोष भी बोलते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगर यहाँ पर हम लोग इसमें एग्जाम्पल की बात करें तो आप बता सकते हैं कि ये दोष किसमें उत्पन्न होता है। आप बता सकते हैं यहाँ पर जिंक सल्फाइड यानी कि जेड एन एस में, इसके अलावा सिल्वर क्लोराइड यानी कि ए जी सी एल में उत्पन्न होता है, इसके अलावा ए जी बी आर में उत्पन्न होता है, इसके अलावा ए जी आई यानी कि सिल्वर आयोडाइड में उत्पन्न होता है। और यहाँ पर याद रखिएगा कि जो ये ए जी बी आर है इसमें जो है फ्रैंकल और शाटकी दोनों ही दोष उत्पन्न होते हैं, यानी कि ए जी बी आर जो है ये फ्रैंकल और शाटकी दोनों प्रकार के दोष उत्पन्न करता है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा, आप नोट करना चाहें तो लिख भी सकते हैं कि ए जी बी आर जो है ये फ्रैंकल और शाटकी दोनों प्रकार के दोष जो है यहाँ पर दर्शाता है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला है रिक्तिका दोष। आपको बताया गया कि ये दोष जो है अन्य आयनिक ठोसों में पाया जाता है। तो इसके लिए भी आप ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई क्रिस्टल जालक है, इस प्रकार से आपको ये क्रिस्टल जालक दिया गया है और इसमें जो है अवयवी कण उपस्थित हैं। यहाँ पर जो है अवयवी कण जो है इस प्रकार से उपस्थित हैं, यहाँ पर अवयवी कण है, इसी प्रकार से यहाँ पर भी अवयवी कण उपस्थित होंगे, यहाँ पर भी अवयवी कण हो जाएंगे उपस्थित। इस प्रकार से जो है इसमें मान लीजिए यहाँ पर ये अवयवी कण जो है उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ये क्रिस्टल जालक दिया गया है और इसमें यहाँ पर जो है अवयवी कण उपस्थित हैं। तो इसमें जो अवयवी कण होते हैं ये अपने नियमित स्थान से बाहर निकल जाते हैं। मान लीजिए यहाँ से ये अवयवी कण जो है बाहर निकल गया, इसके अलावा यहाँ से कोई अवयवी कण जो है बाहर निकल गया, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये रिक्त स्थान उत्पन्न हो जाएगा और यहाँ पर ये एक रिक्त स्थान उत्पन्न हो जाएगा, यानी कि इन दोनों जगहों से जो है यहाँ पर जो है अवयवी कण बाहर निकल गए। तो जब यहाँ से अवयवी कण बाहर निकल जाएंगे तो यहाँ पर जो है रिक्त स्थान हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो है स्थान खाली हो जाएगा। तो इससे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष। याद रखिएगा कि जब किसी क्रिस्टल जालक से अवयवी कण जो है वो अपने नियमित स्थान से बाहर निकल जाते हैं तो जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब अवयवी कण बाहर निकल जाएंगे तो यहाँ पर इसका आयतन तो बिल्कुल वही रहेगा जो पहले था, यानी कि इसमें आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन जब अवयवी कण बाहर निकल जाएगा तो इसका द्रव्यमान कम हो जाएगा और द्रव्यमान कम होने से हमेशा घनत्व तो कम हो जाता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए घनत्व तो बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। ये सूत्र होता है, घनत्व तो बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो अगर यहाँ से अवयवी कण बाहर निकल जाएंगे तो द्रव्यमान कम हो जाएगा और जब द्रव्यमान कम हो जाएगा तो घनत्व भी क्या होगा, कम हो जाएगा। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि जब क्रिस्टल जालक से अवयवी कण बाहर निकल जाते हैं तो उससे जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं रिक्तिका दोष, और इस स्थिति में जो है यहाँ पर पदार्थ का घनत्व तो हमेशा कम हो जाता है। तो वही यहाँ पर लिखा गया कि यदि क्रिस्टल जालक से अवयवी कण अपने नियमित स्थान से बाहर निकल जाते हैं तो उत्पन्न दोष को रिक्तिका दोष कहते हैं, और इस दोष के कारण पदार्थ का घनत्व जो होता है वो कम हो जाता है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा।
अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अगला यहाँ पर है अंतराकाशी दोष। ये भी जो है अन्य आयनिक ठोसों में पाया जाता है। तो इसके लिए भी ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपको यहाँ पर ये कोई एक क्रिस्टल जालक दिया गया है और इस क्रिस्टल जालक में जो है आपको यहाँ पर अवयवी कण दिए गए हैं। ध्यान दीजिए इस प्रकार से जो है इसमें अवयवी कण यहाँ पर उपस्थित हैं। इस क्रिस्टल जालक में जो है यहाँ पर ये अवयवी कण उपस्थित हैं। तो यहाँ पर ये जो बीच में खाली स्थान दिखाई दे रहे हैं इन्हें हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी स्थान। तो जब यहाँ पर कोई अवयवी कण इस अंतराकाशी स्थान में आ जाता है, यानी कि इस अंतराकाशी स्थान में पाया जाता है अवयवी कण, तो इसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष। याद रखिएगा कि जब कुछ अवयवी कण जो है अंतराकाशी स्थान में पाए जाते हैं तो यहाँ पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे हम लोग बोलते हैं अंतराकाशी दोष। और इसमें हमेशा घनत्व जो है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि अभी आपको बताया गया घनत्व तो बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन। ये होता है द्रव्यमान बटे आयतन। तो जब अंतराकाशीय स्थान में यहाँ पर कोई अवयवी कण आ जाएगा तो इसका द्रव्यमान बढ़ जाएगा, इस क्रिस्टल का जो है द्रव्यमान बढ़ जाएगा, और जब इसका द्रव्यमान बढ़ जाएगा तो यहाँ पर इसका घनत्व भी बढ़ जाएगा। तो वही यहाँ पर बताया गया कि जब कुछ अवयवी कण अंतराकाशीय स्थान पर पाए जाते हैं, जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है, इस अंतराकाशीय स्थान में अवयवी कण पाए गए हैं, तो ये बताया गया कि जब अंतराकाशीय स्थान में अवयवी कण पाए जाते हैं तब उत्पन्न दोष जो है वो अंतराकाशीय दोष कहलाता है, और यह दोष जो है पदार्थ के घनत्व को बढ़ा देता है। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब इसके बाद जो है हम लोग इसके सेकंड पॉइंट यानी कि जो रससमीकरणमितीय दोष है इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।